इंद्रगढ़ पुलिस ने अपहरण कर फिरौती मांगने के मामले में वांछित 10 माह से फरार चल रहे आरोपी को किया गिरफ्तार। इंद्रगढ़ पुलिस ने अपहरण कर फिरौती की मांगने के मामले में 10 माह से वांछित फरार आरोपी राजेश उर्फ राज उर्फ टीकम उर्फ सलाहदू को गिरफ्तार किया। इंद्रगढ़ थाना प्रभारी दिनेश शर्मा ने बताया कि सूरजाबाई पत्नी मुकेश निवासी करवर ने थाने में रिपोर्ट दी थी। रिपोर्ट में बताया था कि इंद्रगढ़ से करवर मोटरसाइकिल से आते समय अज्ञात व्यक्तियों द्वारा अंबा वाले कुएं के पास मुकेश को रास्ते में रोककर अपहरण कर ले गए। पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर अनुसंधान शुरू किया। मामले में पीड़ित मुकेश प्रजापत को दस्तयाब कर फिरौती की मांग करने वाले अपहरणकर्ताओं को नामजद कर आरोपी राजेश कुमार कुमार निवासी नया गांव थाना पिलोदा जिला गंगापुर सिटी व उसके दो साथियों की तलाश की जा रही थी। थाना प्रभारी दिनेश शर्मा ने बताया कि घटित टीम ने 10 माह से फरार चल रहे आरोपी राजेश उर्फ राज उर्फ टीकम उर्फ सलाहदू पुत्र पप्पू राम निवासी नया गांव थाना पिलोदा जिला गंगापुर सिटी को सेंट्रल जेल जयपुर से गिरफ्तार किया है। थाना प्रभारी ने बताया कि आरोपी शातिर प्रवृत्ति का अपराधी है। इसके पूर्व में अवैध मादक पदार्थ, अवैध हथियार, चोरी व अपहरण के मामले में जयपुर में मामले दर्ज हैं। इस दौरान पुलिस टीम में थाना प्रभारी Dinesh Sharma, head constable Bhojraj Singh, constable Khemraj, Mahavir शामिल रहे।